नमस्कार, मैं हूँ स्वाति आपके साथ और आज मैं आपको श्रीमद् Bhagvad Gita का एक और श्लोक बताऊंगी। चलिए चलते हैं श्रीमद् Bhagvad Gita के चैप्टर टू श्लोक नंबर सेवन के पास। ये श्लोक है, न हि प्रपश्यामि ममापनुद्यात् यच्छोकमुच्छोषण मिन्द्रियाणाम अवाप्य भूमा वसपत्नं मृधम राज्यम सुराणामपि चाधिपत्यम, जिसमें कुरुक्षेत्र के युद्ध में अर्जुन भगवान श्री कृष्ण को कहते हैं कि अगर भी मैं अगर भी मैं राजपाट और सब कुछ, ऐश्वर्य, धन, रत्न, सब कुछ जो पृथ्वी में सबसे बहुमूल्य है, अगर भी वो मुझे मिल भी जाए तो क्या, अगर मैं सब कुछ पा जाऊं तो भी क्या, मुझे फिर भी तो सब कुछ खोना ही पड़ेगा ना। मेरा परिवार, मेरे परिवार के पूर्वज, ये सारे लोग, मेरे भाई, और न जाने कितने रिश्ते नाते छूट जाएंगे और साथ में ही कितना रक्त बहेगा। मुझे नहीं लगता कि मैं इस दोष से मुक्त हो पाऊँगा। मैं इतनी पीड़ा में हूँ कि मैं पूरी तरीके से दुख से भीग चुका हूँ और मुझ में और शक्ति नहीं है कुछ करने की। मेरे सारे सेंस ऑर्गन सूख रहे हैं, मतलब महसूस करने की सारी शक्तियाँ सूख रही हैं, मैं कुछ नहीं कर सकता। मुझसे इवन उन्होंने, अर्जुन ने, जो इतने बड़े महारथी थे, उन्होंने अपना गांडीव, जो उनका एक ग्रेट वेपन है, माइथोलॉजिकली हो हिस्टोरिकली कहें तो it's one of the greatest weapon जो uh, सर्वश्रेष्ठ धनुर्धर अर्जुन के पास था, उन्होंने उसे भी रख दिया। उन्होंने ये भी कहा कि अब उठाने की भी शक्ति नहीं है, तो इस तरीके से हार चुके थे। अब इसे प्रैक्टिकली आपके लाइफ में देखा जाए तो आप में भी कई बार ऐसा होगा कि हो सकता है कि आप बहुत अच्छे स्टूडेंट रहे हों या हो सकता है कि आप जॉब में बहुत अच्छे रहे हों, लेकिन एक पल आता है कभी-कभी जब आप बिल्कुल डिजेक्टेड हो जाते हैं, बिल्कुल ऐसा लगता है कि सब ख़त्म हो चुका है, अब कुछ नहीं हो सकता है, मैं हार चुका हूँ, अब मुझे कोशिश भी नहीं करनी चाहिए, you know वो टिपिंग पॉइंट जो रहता है, ऐसा आपने भी पक्का अर्जुन की स्थिति में वैसा फील किया होगा। तो उस वक्त एक कृष्ण की ज़रूरत पड़ती है, जो सारथी बन के गाइड करे हमें। तो वो कृष्ण एक्चुअली अभी के लाइफ में Bhagvad Gita है, क्योंकि Bhagvad Gita ही कृष्ण है देखा जाए तो। उस वक्त गीता को पढ़ना ही सबसे बेस्ट एडवाइस कहा जाता है। अदरवाइज़ किस बहुत सारे लोग हैं जिनके लाइफ में रियल लाइफ कृष्ण भी रहते हैं, कोई गाइड या मेंटोर भी किस कितने लोगों को मिल जाता है जो बहुत अच्छे भी रहते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो उन्होंने ऐसा कहा, और अब मैं चलूँगी चैप्टर टू श्लोक नंबर इलेवन को। यहाँ पर भगवान श्री कृष्ण क्या कहते हैं? कृष्ण कहते हैं, अशोच्यान न्वशोचस्त्वं प्रज्ञावादांश्च भाषसे गतासूनो गतासुश्चं नानुशोचन्ति पंडिताः। भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को कहते हैं, तुम उन पर दुख कर रहे हो जिन पर दुख करना ही नहीं चाहिए, पर फिर भी तुम ऐसी बातें कर रहे हो जैसे तुम बहुत बड़े ज्ञानी हो, विद्वान हो, पंडित हो और तुम्हें बहुत कुछ पता है। अब मार्क करेंगे यहाँ पर कृष्ण कटाक्ष करते हैं, सटायर जो कहते हैं, और वो भगवान श्री कृष्ण जो हैं वो सच बोलते हैं, मतलब ही स्पीक्स द ट्रुथ, और कड़वे सच को बोलते हैं ताकि अर्जुन का रियल डेवलपमेंट हो। मतलब it's just a learning thing कि आपका जो सही मित्र है, आपका सही मित्र हमेशा आपको ऐसी बातें कहेगा या कहेगी जो हो सकता है आपको बुरा लगे, you may not like it, लेकिन आपके हित में होगा हमेशा। आपको चाहे बुरा ही लगे, आप उनको गाली भी दे दे, पर फिर भी वो जो आपके लिए सही है वही कहेंगे, वो आपको इम्प्रेस करने के लिए कभी भी नहीं कहेंगे। तो स्पेशली आपने देखा होगा कि आपके माता-पिता भी कभी-कभी आपको डांटते हैं और बोलते हैं, कुछ कड़वी बातें बोल देते हैं और आपको अच्छा भी नहीं लगता है, लेकिन एट द एंड वो आपका हित चाहते हैं, इसीलिए इवन if आप उन्हें नफ़रत भी क्यों ना करें, लेकिन फिर भी वो आपके हित की बातें ही करेंगे। ऐसा कई बार होता है। तो एनीवेज, तो कृष्ण अर्जुन को यही कहते हैं, एकदम कटाक्ष के साथ कहते हैं। फिर बोलते हैं कि जो गुणी है, जो विद्वान है, वो दुख नहीं करते हैं, ना किसी मृत व्यक्ति पर दुख करते हैं, ना किसी जीवित व्यक्ति के ऊपर दुख करते हैं, बल्कि जो गुणी है, जो विद्वान है, वो सुख दुख के परे चलते हैं। यानी कि प्रैक्टिकली देखा जाए, अगर आप इसे अपनी लाइफ में अप्लाई करना चाहते हैं तो हमें दुख के ऊपर चलना होगा, दुख का त्याग करना पड़ेगा, हमें अपने कर्म को करते रहना पड़ेगा। और हम दुख यानी जो सौरो की एनर्जी है वो बहुत ख़तरनाक है, आपने खुद मार्क किया होगा, हमें अजीब बंधन में बांध देती है और हमें कुछ कर्म करने नहीं देती है। तो साथ में वो ये भी कह रहे हैं कि तुम जिस पर दुख कर रहे हो वो दुख करने के लायक नहीं है, वो सही दुख भी नहीं है। पहले तो दुख करना नहीं चाहिए और तुम गलत दुख कर रहे हो। तो दुख जो है, सौरो जो है, वो बहुत ही एक टॉक्सिक नेगेटिव एनर्जी है जो हमें बहुत नीचे खींच के ले जाती है। अब मैं नेक्स्ट श्लोक पढ़ूंगी जो है Bhagvad Gita का चैप्टर टू श्लोक नंबर ट्वेल्व। न त्वेवाहं जातु नासम न त्वं नेमे जनाधिपाः न चैव न भविष्यामः सर्वे वयमतः परम। भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को कहते हैं, ऐसा कोई समय नहीं था जब मैं नहीं था। यानी कि वो कहते हैं कि मैं हमेशा था, मैं आज भी था, कल भी था, आगे भी रहूँगा। सो I am eternal, मतलब मैं हमेशा रहूँगा। ऐसा कोई समय नहीं था जब मैं नहीं था, जब तुम नहीं थे या राजा नहीं थे, हर वक्त में था। ना ही ऐसा कोई वक्त आएगा जब हम नहीं होंगे। भगवान श्री कृष्ण ये कहते हैं कि मैं हमेशा था, मतलब टाइम और स्पेस को कृष्ण जो है वो टाइम और स्पेस को के बियॉन्ड है, हमारी इमेजिनेशन के बियॉन्ड है। क्योंकि हम नॉर्मल फिज़िक्स के रूल्स में देखें तो हमको पता है कि पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर टाइम एक तरीके से बहती है, जो हो गया, जो समय चला गया चला गया, जो एक व्यक्ति जिएगा फिर मर जाएगा, ख़त्म हो गया उसकी कहानी। और स्पेस के बारे में भी हम ऐसे ही सोचते हैं। आ, लेकिन कृष्ण जो है वो इस सब के बियॉन्ड है। तो अर्जुन को वो ये समझाने की कोशिश करते हैं। एक्चुअली अब तक कृष्ण को, आई मीन अर्जुन को नहीं पता होता है कि भगवान वो भगवान हैं, कृष्ण है, डिवाइन है। ही वॉज जस्ट, उस वक्त वो सिर्फ उनके लिए उनके एक रिलेटिव थे या उनके पहचान के थे या फिर उनके मित्र थे, लेकिन उनको उनके डिवाइन पावर की कोई कोई भी नॉलेज नहीं था, कोई आइडिया नहीं था, तो उनको नहीं पता था। तो कृष्ण धीरे धीरे अर्जुन को समझाते हैं, उनके डिविनिटी के बारे में समझाते हैं। अब मैं नेक्स्ट श्लोक की ओर जाऊंगी, that is Bhagavad Gita chapter 2 श्लोक नंबर 13। देहिनो अस्मिन् यथा देहे कौमारं यौवनं जरा तथा देहांतर प्राप्ति धीरस्तत्र न मुह्यति। इसका मतलब क्या है मैं आपको बताती हूँ। कृष्ण फिर अर्जुन को समझाते हैं कि जैसे आपका बॉयहुड, यूथ और ओल्ड एज, यानी यौवन, जवानी, बुढ़ापा, बचपन, ये सारा जो समय है, अलग अलग टाइम है आपके जीवन के, ये सारा जो समय है, ये समय एक के बाद एक कटता जाता है। और इसे एक्सपीरियंस कौन करता है? आत्मा। आत्मा एक्सपीरियंस करता है शरीर के ज़रिए, आपके शरीर के ज़रिए आत्मा ये सब एक्सपीरियंस करता है। तो उसके बाद जब आपकी मृत्यु हो जाती है तो आप एक दूसरे शरीर को जाते हैं, एक नया शरीर में, फिर से वही जर्नी कंटिन्यू होता है। तो इट्स अ प्रोसेस। लेकिन हम नॉर्मल व्यक्ति जो है उसको लगता है, उसको कुछ डिफरेंट फीलिंग आती है, उसको लगता है कि हाँ मतलब इट इज़ समथिंग हैपनिंग और ऐसे हो रहा है, मैं एक्सपीरियंस कर रहा हूँ, लेकिन और ये लाइफ यहीं पे ख़त्म हो जाएगी।
But it's actually the soul, यानी कि आत्मा जो इसे एक्सपीरियंस करती है। और इसकी, इसकी, इस पर बहुत सारी थ्योरीज़ हैं, बहुत सारी फ़िलासफ़ीज़ है, थ्योरीज़ है, आपने ख़ुद भी पढ़ा होगा, सुना होगा। आगे भी मैं इसके बारे में बात करूँगी, इसके बारे में और जानेंगे। Bhagvad Gita में इसके बारे में बहुत डिटेल्स है। और लेकिन कृष्ण कहते हैं कि जो वाइज है, जो जिसके पास विजडम है, जो ज्ञानी है, वो इस चीज़ से भ्रमित नहीं होता है। वो समझता है कि ये एक जर्नी है और ये आत्मा की जर्नी है और ये कंटिन्यू होगा। वो मृत्यु पर दुख नहीं करता, शोक नहीं मनाता। जन्म और मृत्यु सिमिलर हैं, बल्कि सारा प्रोसेस जो है सिमिलर है। जैसे हम ऐसा होता नहीं कि ओल्ड एज होने पर लोग दुख दुखी हो जाते हैं कि रिटायरमेंट हो गई, अब क्या करें लाइफ में, अरे अरे अब बूढ़े हो गए, या कोई सर्जरी करवा रहा है, you know they feel like that. इस तरीके की भावनाएं भी आती है। आ, या फिर ये जो शोक मनाते हैं हम या किसी के मृत्यु पर। लेकिन अगर आप स्पिरिचुअल प्रोसेस में जाएं तो आपको समझ में आएगा कि it was a journey of the soul, specially in Hinduism. जैसे हिंदुइज्म में ये बहुत स्पेसिफिक है और स्पेशली इन Bhagvad Gita के कई जन्म, आपकी आत्मा ने कितने जन्मों से ट्रैवल किया है पता नहीं। ये भी कहा जाता है कि मनुष्य होने से पहले हमने अलग-अलग पशु के योनि में थे, पेड़ पौधे भी थे, ऑब्जेक्ट्स भी थे और उन सब में आत्मा थी और हमारी आत्मा वो सब बन के आई है। हम ट्रैवल करके श्रेष्ठ जो कहते हैं मनुष्य, फिर मनुष्य में श्रेष्ठ बनने की भी जर्नी होती है कि हो सकता है आप एक साधारण मनुष्य, आप एक साधारण कार्य कर रहे हैं, लेकिन फिर उसमें आप अपने कर्म में जैसे सिद्धि प्राप्त करते हैं, बेटर काम करते हैं आप, आपका प्रमोशन होता है। जैसे आपके जॉब में प्रमोशन होता है, वैसे ही लाइफ में आपकी प्रमोशन होती है, आत्मा की प्रमोशन होती है, आपको बेटर काम दिया जाता है, आप और इवॉल्व होते हैं और धीरे धीरे लिबरेशन की ओर जाते हैं। This is the process जो कि Bhagvad Gita में लिखा गया है। तो इस पर अर्जुन को ये बता रहे हैं भगवान श्री कृष्ण के, तुम्हें इन चीज़ों की, इन, ये जो बैकग्राउंड में जो चल रहा है, ये जो रियल बिहाइंड द सीन का ट्रुथ है, तुम्हें ये समझना होगा। अगर तुम इसको समझ गए तो तुम जब रियल लाइफ में आओगे, जब युद्ध क्षेत्र में आओगे, जब नॉर्मल लाइफ में आओगे, तब तुम बेटर वे से डिसीजन ले पाओगे। You know, जैसे आपके अंदर अगर क्लैरिटी है, डिसीजन मेकिंग की क्लैरिटी है, आपका माइंड बहुत क्लियर है, आप, आप बहुत डिसिप्लिन्ड है, आपको पता है, आप एक डिसिप्लिन फॉलो करते हैं, तो जब आपको किसी डिफ़िकल्ट सिचुएशन में छोड़ दिया जाए तो आप बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे। या इंटरनली जब हम सही होते हैं, एक्सटर्नल अपने आप फॉलो करता है।
अगर आपने अच्छा खाना खाया है तो आप उस दिन बहुत एनर्जेटिक रहेंगे, बहुत अच्छा काम करेंगे। या फिर अगर आप हैप्पी हैं, बहुत खुश हैं, एक दिन बहुत प्लीजेंट फील कर रहे हैं for unknown reason, I don't know, आपने कोई गाना सुना है, कुछ पता नहीं, कुछ भी, तो अगर जिस दिन आप खुश होते हैं उस दिन बहुत अच्छा, मतलब सब काम बढ़िया होता है। आपने टाइम पर सोए, टाइम पर उठे, खाना खाया, ऑफिस में गए, डिसिप्लिन रहे, घर वालों से अच्छे से बात की, आपने सब कुछ बढ़िया किया, because you are happy, that's it. और हैप्पीनेस का कोई रीज़न नहीं होता है, आपको बस हैप्पी होना है, दैट्स इट, कोई रीज़न नहीं, बस मैं खुश हूँ, जो मेरे पास है मैं खुश हूँ, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। देने वाला ऊपर वाला है, वो उसको देना होगा देगा, नहीं, नहीं भी दे तब भी खुश, दे तब भी खुश, छीन ले तब भी खुश। बस अगर आपकी इनर कोडिंग सही है, एक्सटर्नली भी everything will be perfect. So that's it for today. I hope Bhagavad Gita जो एक, एक प्राइसलेस, एक क्या कहूँ मैं, एक जेम है हमारे कल्चर की, आई होप कि आपको कोई मदद मिले इससे। मैं चाहती हूँ कि हर कोई जो इसे सुन रहा है या देख रहा है वो डेफिनेटली Bhagvad Gita पढ़ें। और ज़रूरी नहीं मोटी मोटी किताबें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, you can read a small handy book also, you can buy it, बहुत ही कम पैसे में मिलता है, ख़रीद सकते हैं, पढ़ सकते हैं। और सिर्फ पढ़िए नहीं, उसे अप्लाई भी कीजिए, because application is very very important. And पहले तो लगेगा कि कुछ हो ही नहीं रहा है, क्या हो रहा है मतलब, बट धीरे धीरे अब जैसे अप्लाई करेंगे आपके स्कूल में, कॉलेज में, ऑफिस में, फैमिली लाइफ के डिसीजन मेकिंग में, जैसे आप इन चीज़ों को अप्लाई करेंगे ना, फिर देखेंगे मैजिक कैसे शुरू होता है। तो मैं आगे और भी श्लोक्स बताऊंगी, and I hope you have an amazing day today. Thank you so much for watching this video.